Hi guys, this is Shivani and welcome to JKSSB classes. So here I am with the another MCQ series for JKP Border Battalion examination. ठीक है, तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर वन है, which dance is known as the royal dance of Ladakh. अब ये जो है ये, अ, ट्वेंटी ट्वेंटी, ट्वेंटी ट्वेंटी वन में न्यूज़ में भी रहा है, जो चीज़ें न्यूज़ में रही हैं वो भी हमने अच्छे से पढ़नी है। तो यहाँ पे ये आता है शोंडोल डांस। ठीक है, ये रॉयल डांस है लद्दाख का, इसके बारे में कुछ चीज़ें जान लेते हैं। Then इसने हिस्ट्री बनाई है by breaking the Guinness book of world record as the largest Ladakhi dance. और ये आप थोड़ा सा वॉच भी कर सकते हो, यूट्यूब पे इसका वीडियो अवेलेबल है कि शोंडोल डांस होता किस तरह से है, तो ज़्यादा टाइम तक फिर रिटेन रहती हैं चीज़ें। और इसको परफॉर्म कौन करता है ये भी इम्पॉर्टेंट है, performed by Takshoma dancers to praise the king of Ladakh. ठीक है, कौन सी, अ, डांसर्स हैं, तक्षोमा डांसर्स हैं जो परफॉर्म करते हैं और किस लिए होता है, to praise the king of Ladakh. उसके बाद आ गया लावानी जो है, इसको कैसे याद रखना है, इसकी निमोनिक ट्रिक कैसे याद रख लेना, एम और एन, एम से महाराष्ट्र और एन से लावानी, लावानी में एन आ रहा है। उसके बाद दमहाल, रॉफ, दांद्रास की ट्रिक क्या दी थी जब मैंने आर्ट एंड कल्चर में फॉल्क डांसेस पढ़ाए थे, तो दमहाल, डी से दमहाल, डी से डोमिनेटिंग, और डोमिनेटिंग होते हैं man, don't take it otherwise, just इसको रिमेंबर करने के लिए दमहाल आ गया मैन, और ये वटल ट्राइब के रीजन इसको करते हैं। और यहाँ पे दमहाल से ही दांद्रास निकला है डांस फॉर्म, और दांद्रास सिर्फ लोहड़ी में किया जाता है, और सेम दमहाल और वटल ट्राइब के लोग करते हैं, बस इसमें एक तो ये लोहड़ी में होता है और पीकॉक बर्ड का यूज़ होता है इसमें। उसके बाद गरबा तो पता ही है, जी से गरबा, जी से गुजरात, शोंडोल आ गया लद्दाख का, दमहाल हो गया। रॉफ की क्या ट्रिक थी, R O U F, F से आ गया फ्रॉक, और फ्रॉक वेयर करती है वुमेन, तो ये औरतों के द्वारा किया जाता है। कूद नाइट में परफॉर्म होता है और लोक देवतास के लिए होता है। तो यहाँ पे जितने भी लेक्चर आएंगे आर्ट एंड कल्चर के, वहाँ पे पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन रखूँगी मैं, और जितने भी आपके जोग्राफी के हैं वो मैप बेस्ड ही रहेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा इस पर वर्क करूँगी मैं लेक्चर्स में। तो आज से मैं ये नहीं बोलूँगी do like share and subscribe, क्योंकि अगर मेरा कंटेंट अच्छा होगा तो आप खुद ही ये सब कर दोगे। तो मैं फोकस सिर्फ और सिर्फ अब कंटेंट पे रखूँगी। Question number two, which of the following is correct about Mansar Lake development project? A, Mansar Lake is a fresh water lake located near Jammu city. After the implementation of this project, the number of tourist pilgrim will increase from current ten lakh to twenty lakh per year in Mansar region. This project will lead to employment generation, इतना इतना and all of the above. इसका आंसर है ऑल ऑफ द अबव। अब जो मानसर लेक डेवलपमेंट प्रोजेक्ट है ये भी काफ़ी रिसेंट है, तो इसीलिए इसके बारे में भी पढ़ना इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैंने ये क्वेश्चन डाला है। तो यहाँ पे ये तो एक फ्रेश वाटर लेक है, ठीक है, और कहाँ पे ये पड़ती है, जम्मू सिटी से अगर हम मैप की बात करें तो ये मैप पे भी इसका क्वेश्चन आता है।
कि अगर हम जम्मू सिटी की बात कर रहे हैं, इसको डिवाइड कर लो नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट में, तो जम्मू सिटी से मानसर और सुरिनसर दोनों पड़ते हैं नॉर्थ ईस्ट में और उधमपुर डिस्ट्रिक्ट में। कहीं कहीं पर सांबा लिखा है, सांबा नहीं करना है, उधमपुर ही करना है क्योंकि वेबसाइट में यही लिखा है। इन फ्यूचर अगर फाइल रिप्रेजेंटेशन करनी होगी तो फिर हम इस से कर सकते हैं। All of the above is the answer, ठीक है, क्योंकि वहाँ पे जितना भी प्रोजेक्ट है, टूरिस्ट आएंगे तो वहाँ पे कुछ खाएंगे पिएंगे, शॉप्स होंगी, तो कितने लोगों को वहाँ पे एम्प्लॉयमेंट मिलेगी, तो ये इकोनॉमी से भी बन जाता है question, economy of J and K से। एक और क्वेश्चन आएगा इसके, इस, इसी से रिलेटेड, फिफ्थ सिक्स नंबर पे उसको डाला है। Dash is the first recipient from the Union Territory of Jammu and Kashmir to receive the Dronacharya Award and appointed as the ambassador of Fit India Movement. ये इंडिया वाइज भी इंपॉर्टेंट है और जे एंड के वाइज भी इंपॉर्टेंट है, और स्पोर्ट्स के क्वेश्चन खुद में ही इंपॉर्टेंट बन जाते हैं। टोक्यो ओलंपिक्स में भी मैं क्वेश्चन लेके आऊँगी क्योंकि स्पोर्ट्स एक अलग सेक्शन भी रहता है, जैसे जो बच्चे एसआई फाइनेंस की तैयारी कर रहे हैं वहाँ पे स्पोर्ट्स सेक्शन अलग से मेंशन है, तो इस पर भी आप दो से तीन क्वेश्चंस लेके चलो। यहाँ पे कुलदीप हांडू हैं और इनका जो बर्थ प्लेस है वो श्रीनगर है, हांडू से ही आपको पता चल रहा होगा, श्रीनगर में है, ठीक है। और ये वुशु के कोच रहे हैं और ये फर्स्ट द्रोणाचार्य अवार्डी रहे हैं from the UT of Jammu Kashmir और एम्बेसडर रहे हैं क्योंकि कुलदीप हांडू एक इंपॉर्टेंट पर्सनालिटीज़ ऑफ jammu kashmir में आ जाते हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन जो है ये स्पोर्ट्स में भी बन जाता है, sports of India, sports of J and K और important personalities of Jammu and Kashmir, उसमें आ जाते हैं Kuldeep Handu and ambassador of Fit India Movement. Question number four, which of these is the highest peak of Jammu Kashmir? तो ये है नून मैसिव। ये तीनों जे एंड के में नहीं है। डोडा बेटा कहाँ है ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताना, एक्टिव इन्वॉल्वमेंट रखनी है। अब जो नून माउंटेन है, नून कुन दो माउंटेन्स हैं, पेयर ऑफ हिमालयन पीक्स है। पहले तो नून कुन जो है ये पेयर ऑफ हिमालयन पीक्स है, ठीक है, of Himalayan peak. And Nun जो है वो हाईएस्ट माउंटेन है on the Indian side of J and K, आप ले लो। और कुन भी जे एंड के में है और ये सुरू वैली में पड़ता है। सुरू वैली अमरनाथ के थोड़ा साउथ वाली साइड आ जाती है, ठीक है। अब बाकी आप स्टेट्स ले लो, ठीक है, स्टेट और हाईएस्ट पीक। पहला आ गया उत्तराखंड, उत्तराखंड में आ गया नंदा देवी, देन आ गया आपका सिक्किम, सिक्किम में आ गया कंचनजुंगा, ठीक है, देन आ गया गुजरात, गिरनार पीर, जी से गुजरात, जी से गिरनार। केरला में आ गया अनामुडी पीक, देन वेस्ट बंगाल में आ गया, वेस्ट बंगाल में आ गया संदाक फू पीक।
फिर नागालैंड में कौन सी है? सरामती। यहाँ पे नून मैसिफ है, इसकी फ़ोटोज़ आपको आगे विजिबल कराऊंगी। ये आ गया आपका श्रीनगर का एरिया, ये श्रीनगर, सोनमर्ग, ये सूरू वैली है, ठीक है। यहाँ पे ही कहीं अमरनाथ है, तो अमरनाथ के साउथ वाली साइड पड़ जाता है, नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट, तो साउथ ईस्ट में सूरू वैली और ये आ गया नुनकुन, ठीक है। ये पेयर ऑफ हिमालयन पीक है, कुन पड़ता है सूरू वैली में, ये आ गया सूरू वैली, और नून जो है ये हाईएस्ट है। ये आ गया आपका नून समिट, ठीक है, ये आ गया आपका नून समिट। और नून की हाइट भी कर लेना, अभी जो जे एंड के की हैं, एक तो नंगा पर्वत की कर लो हाइट, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। Then P O के रीजन में के टू, गॉडविन ऑस्टिन, इसकी ट्रिक्स मैंने दी हुई हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके प्लेलिस्ट को विजिट करो, टेलीग्राम चैनल का भी लिंक मैंने अब प्रोवाइड कर दिया है आपको। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, क्योंकि एक स्टूडेंट ने कहा था कि टेलीग्राम में आप डालो वीडियोस तो नोटिफाई पहले हो जाएगा, तो उसके लिए मैंने आज टेलीग्राम चैनल बना दिया, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। इंस्टाग्राम, फेसबुक, उसके भी लिंक्स आपको मैं सबके प्रोवाइड कर दूंगी, फेसबुक, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, ठीक है, तो वहाँ पे आप फॉलो कर सकते हो। और प्लेलिस्ट जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, सारी प्लेलिस्ट को विजिट करो, उन पे क्वेश्चंस करो अच्छे से, तो जे एंड के कंपोनेंट आपका अच्छे मार्क्स आप उसमें ले आओगे, ठीक है। ये सारी इनकी हाइट्स कर लो और वर्ल्ड की माउंट एवरेस्ट की थोड़ी कर लो, कंचनजंगा कर लो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इन पे मल्टीपल टाइम क्वेश्चंस आते हैं। Then question number fifth, which of the following is the aim of the Mansar lake development plan. अब डेवलपमेंट है तो बूस्ट तो करेगा सोशो इकोनॉमिक डेवलपमेंट, एम्प्लॉयमेंट देगा, टूरिस्ट बढ़ेंगे तो ही तो एम्प्लॉयमेंट आएगा ना, क्योंकि लोग पैसे खर्चेंगे, दुकानदारों को देंगे, तो वहाँ से इकोनॉमी सर्कुलेट होएगी। जब पैसा फ्लो करता है मार्केट में तभी तो हमारी इकोनॉमी अच्छी रहती है ना। जब कोई पैसा ही नहीं खर्चेगा, अपने घर में ही रखेगा, वो फ्लो ही नहीं करेगा मार्केट में, मार्केट में पैसा ही नहीं आएगा, तो वो सर्कुलेशन कैसे होगा, सर्कुलेशन जो है मनी का वो कैसे हो पाएगा, ठीक है। कोरोना टाइम में यही तो प्रॉब्लम हुई थी, सब घर में बैठ गए थे और तो सब बंद था, दुकानें बंद थी, पैसे नहीं थे, जो पैसे थे तो वो लोग खर्च नहीं रहे थे, तो फिर इस इससे इकोनॉमी पे असर पड़ता है। जब इकोनॉमी ऑफ जे एंड के मैं लेक्चर्स लाऊंगी उसमें डिटेल में हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे all of these is the answer, ठीक है। और मुझे कमेंट सेक्शन में आप लिख सकते हो अगर आपको कोई भी टॉपिक जे एंड के का, ठीक है, अगर आप चाहते हो कि मैं कोई वीडियो जो है इस पे लेके आऊँ, क्योंकि आप ही मुझे बता सकते हो, तो वो टॉपिक भी मैं आपको सेपरेटली प्रोवाइड कर दूँगी। अभी फ़िलहाल मैं जे एंड के पे ही फोकस कर रही हूँ क्योंकि मुझे लेक्चर्स लाने हैं जे एंड के के, और काफ़ी जितना मेरे से हो पाएगा मैं टू हंड्रेड परसेंट दूँगी। पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन लाऊंगी, ज्योग्राफी में मैप्स लाऊंगी, इमेजेस लाऊंगी, वहाँ से आपको समझाने की कोशिश करूँगी, ठीक है। और I will try कि दो तीन महीने तक मैं वाइट बोर्ड का अरेंजमेंट कर लूँ, बट वहाँ पे भी मैं आपको हिस्ट्री ही पढ़ा पाऊँगी क्योंकि ज्योग्राफी मैप्स के बिना नहीं समझी जा सकती है, तो मैप फिर वाइट बोर्ड पे करना डिफ़िकल्ट हो जाएगा, तो ज्योग्राफी तो पीपीटी पे ही रहेगी इन फ्यूचर भी, but I will try two to three months में मैं ले आऊँ, ठीक है।
और यहाँ पे question, which college received the award of merit in the 2020 UNESCO Asia Pacific Award for Cultural Heritage? तो अब ये यूनेस्को का टॉपिक भी आता है, तो उस पर भी दो से दो क्वेश्चंस तो आप लेके चलो, टू टू थ्री आएंगे। और ये अमर सिंह कॉलेज है श्रीनगर में जो है, उनको पता होगा, इसकी वीडियो भी है और काफ़ी मतलब अच्छा है। फ्रेंच ऐसे आर्किटेक्चर जैसे हरि निवास है वैसे सा कॉलेज है, बहुत सुंदर सा। आप बताओ कहाँ पे है ये लोकेटेड कमेंट सेक्शन में। Question number seventh, who was appointed as the new chief justice of the common high court of the union territories of Jammu Kashmir and Ladakh? तो ये हैं पंकज मित्तल। स्टैटिक क्वेश्चंस भी करने हैं रटा मारने वाले, क्योंकि लेवल टू एंड लेवल फोर की जो पोस्ट होती है उसमें मैक्सिमम आपका जो eighty to eighty five percent paper जो है वो स्टैटिक होता है। और जो मैं रिमेनिंग बात कर रही हूँ बीस परसेंट, वो आप लगा लो रीजनिंग मैथ का जो पोर्शन है, बाकी तो सारा मोस्टली स्टैटिक चीज़ें आती हैं। तो चेनाब जो है, चेनाब ब्रिज, चेनाब रिवर, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं, इस पर मैंने क्वेश्चन लिखा है एक। Dash is the world highest bridge which has completed a major milestone after the engineers completed the arch bottom of the bridge on March 14, 2021. तो ये है चेनाब ब्रिज और ये बहुत इंपॉर्टेंट ब्रिज हो चुका है। ये अस्थल ब्रिज है, ये लिखने में मेरे से थोड़ा हो गया, ठीक है, अस्थल ब्रिज, ये पता नहीं कैसे हो गया, चेक तो किया था मैंने दो बार, ठीक है, सी ओ डी। तो यहाँ पे चेनाब ब्रिज आंसर है। और चेनाब ब्रिज जो है इसके बारे में कुछ चीज़ें जान लेते हैं। ये वर्ल्ड का हाईएस्ट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको मार्क कर लेना, लिख लेना कहीं पे। <clears throat> लेंथ है तेरह सौ पंद्रह मीटर और थ्री फिफ्टी नाइन इसकी हाइट है, थ्री फिफ्टी नाइन मीटर इसकी हाइट है from the river bed Chenab, ठीक है। ये सारे क्वेश्चंस अलग-अलग तरह से पूछे जा सकते हैं, इसलिए मैं एक्सप्लेन करती हूँ। एक चीज़ को एक्सप्लेन करने का मेरा मोटो यही होता है कि अगर वो किसी और वे में क्वेश्चन आ गया, अब ज़रूरी तो नहीं है ऐसे ही आ जाएगा, हाँ टॉपिक ही हो सकता है बट क्वेश्चन कुछ भी हो सकता है, इसीलिए मैं MCQ को एक्सप्लेन करती हूँ। तो क्योंकि कॉन्सेप्ट क्लियर होना बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको पॉइंट्स पता होंगे तो ही आप वहाँ पेपर में जाके उसको एलिमिनेट करके ठीक करके आ सकते हो। अब ये जो ब्रिज है इसकी हाइट कुतुब मीनार जो है, ठीक है, कुतुब मीनार की अपनी हाइट है सेवेंटी टू मीटर, तो इसकी हाइट मैंने आपको बताई कितनी है, थ्री फिफ्टी नाइन मीटर। तो ये कुतुब मीनार से भी हाइट में बड़ा है और आईफिल टावर जो है पेरिस में उससे भी बड़ा है, क्योंकि आईफिल टावर की है थ्री ट्वेंटी फोर मीटर, तो ये उससे भी बड़ा है, थ्री फिफ्टी नाइन है इसकी, ठीक है। और ये कितनी विंड स्पीड ले सकता है बेयर, कितनी मतलब तूफान वगैरह ये बेयर कर सकता है, दो सौ सिक्सटी सिक्स किलोमीटर पर आवर की स्पीड से जो तूफान आ रहा है, ठीक है। इसके ऊपर का अगर आ गया तो फिर उसको बेयर नहीं कर सकता ये, बट ये काफ़ी टेक्नोलॉजी वाइज हाई है।
ठीक है। और एक तरह का क्वेश्चन इसमें मैंने ये भी देखा था कहीं पे कि कितने टाइम्स ज़्यादा हाइट है चिनाब ब्रिज की कुतुब मीनार से, मतलब ये तो हो गया ना 72 इतना इतना, वो पूछा गया था लाइक 4 टाइम्स है, 8 टाइम्स है, ठीक है। ये क्वेश्चन मैं आने वाली सीरीज़ में करूँगी डिस्कस, अभी नहीं करूँगी। तो मैं चाहती हूँ आप सारी वीडियोस को देखिए और जे एंड के कंपोनेंट में अच्छे मार्क्स लाइए, ठीक है। और एफिल टावर यहाँ पे कितना है, ठीक है, ये क्वेश्चन भी आया हुआ है, मैं आने वाली MCQ सीरीज़ में डिस्कस करूँगी। और यहाँ पे मैं ये चीज़ आपको बता दूँ कि रट्टा मारने से क्वेश्चन को पेपर में कोई हेल्प नहीं होगी। जिस वे में मैं एक्सप्लेन कर रही हूँ एक टॉपिक को, उसको पकड़ो, उसके पॉइंट्स लिखो और उनको याद करो, वो आपको फ्यूचर में हेल्प करेंगे। आप सोचो कि एक क्वेश्चन को रट्टा मार लिया बातें ख़त्म हो गई, तो ऐसा नहीं है। जैसे अब मैंने यहाँ पे क्वेश्चन डाला है चिनाब ब्रिज, आपको चिनाब ब्रिज के बारे में हर एक चीज़ पता होनी चाहिए, ठीक है, कि इसका ये वर्ल्ड हाईएस्ट है, कब इसका डेट है होने का, इसकी लेंथ कितनी है, लेंथ हो गई लंबाई, लंबाई है इसकी 1315 मीटर, और ऊंचाई कितनी है वो भी पता होना चाहिए। अब यहाँ पे भी आप मार खा जाओगे कहीं कि लेंथ लिखी होगी और ये लिखाएंगे, और हाइट लिखी होगी तो ये लिखाएंगे, तो ये भी चीज़ें याद रखनी है कि लेंथ है लंबाई, हाइट है ऊंचाई, और हाइट है इसकी 359 और लंबाई है इसकी 1315, ठीक है। विंड स्पीड पूछ सकते हैं, फिर कितने टाइम्स बड़ा है कुतुब मीनार से, एफिल टावर जो पेरिस में है उससे मल्टीप्लाई बाय कितने टाइम्स बड़ा है, यही क्वेश्चंस बनते हैं। तो ये सारे क्लियर होने चाहिए, सिर्फ ये नहीं कि वर्ल्ड हाईएस्ट पढ़ लिया बस बात खत्म, इसके बारे में सारी बातें देखनी है, इसीलिए मैं एक्सप्लेन करती हूँ। By which year the Katra Banihal railway link, तो ये 2022 में कंप्लीट होगा। अब इसमें एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है USBRL, ये प्रोजेक्ट पे बहुत क्वेश्चंस आए हैं, इसकी तो फुल फॉर्म ही पूछ ली जाती है। ये है उधमपुर श्रीनगर बारामूला रेलवे लिंक, ठीक है, इसकी फुल फॉर्म है उधमपुर श्रीनगर बारामूला रेलवे लिंक, और ये 272 किलोमीटर रेलवे लाइन है जो कितनी लागत से बनी है, 28,000 करोड़। और यही क्वेश्चन मैंने देखा है गूगल MCQ। और आपको कोई भी टॉपिक है ना, जैसे जे एंड के हिस्ट्री है, उसको भी गूगल करो, वेबसाइट्स भी देखो, गूगल करो MCQ, यही बेस्ट वे है तैयारी करने का, ठीक है। क्योंकि मोस्टली एग्जामिनर्स भी क्या करते हैं, गूगल करते हैं, वेबसाइट्स चेक करते हैं, तो यहाँ से क्वेश्चंस आने के बहुत चांसेस होते हैं। तो यहाँ पे हाँ, मैंने ये क्वेश्चन देखा था गूगल MCQ में कि USBRL project पे कितनी मतलब कॉस्ट लगी है बनने में, तो 28,000 करोड़ बाय द नेशनल रेलवे जो है, ठीक है। और ठीक है, इसके बारे में यही चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं। देन एक और स्टैटिक क्वेश्चन आपका आ गया, how much funds have been allocated for new J and K industrial development scheme by central government. तो इसका आंसर है 28,400 करोड़ रुपीस। ये स्टैटिक क्वेश्चन है और इंडस्ट्रीज भी आपकी आ जाती हैं इकोनॉमी ऑफ जे एंड के में। तो आज का जो लेक्चर है यही ख़त्म होता है एंड Do support me, मैं ये नहीं बोलूँगी लाइक शेयर सब्सक्राइब करो, आपको कंटेंट अच्छा लगता है आप खुद ब खुद कर दोगे। I just need your true support, ठीक है, ताकि मैं अच्छा कंटेंट ला पाऊँ, लेक्चर्स पे काम कर पाऊँ अच्छे से। And thank you so much guys for being a part of my journey. I am highly grateful to everyone who is supporting me throughout this journey. And good luck guys for your examination, जिसका भी पेपर 26 जून को है, good luck to them. Take care, bye.